एक लिटे ऑफिहें से हष्वारदन कि वेलकम टूमाय शानल अध्यकल हर्ष्ट पार्ट फोर्थ खम्प्लीट करेंगे तो इस वीडियो में हम टेक्स को कैसे डिलीट करना सीखेंगे इससे पिछली वाली वीडियो में आमने नवीगेट करना सिखा था कि कैसे करें करजर को हम उपर डाउन लेफ्ट राइट कैसे लेके जाएंगे या एक लाइन आगे पीछे तो इसमें हम ड्लीट करना सीखेंगे तो सबसे पहले मैं अपनी फाइल फोल लेता हूं यह मेरी टेक्स फाइल है ठीक है मैंने और टेक्स फ लाइन पे आ गया अब आप देख रहाए यहाँ पर घंड खेंगे तो यहां पता हूं कि हमें लाइन को कैसे स्विच करना होता है एक से दूसरे लाइन पर अब इस में हम delete की बाद करेंगे तो delete करने के लिए हमें क्या करना एक X हमें मतलब command mode पर रहना है command बोड में वह आपको पता चुका हूँ escape press करके आप command mode बहेंगे तो मुझे मालोब है cursor को यहां लेके जाता हूँ अब मेरा cursor exactly C पे है ठीग है connecting के C पे लिखा हूँ अब मैं यहां पे command mode में express करूँगा तो जिस भी alphabet के नीचे करज़र होगा ना वो alphabet delete होगा आप देखे हैं कि C delete होगया अब मेरा O की नीचे है तो O delete होगया तो जिस भी alphabet के नीचे करज़र होगा वो delete होता जाएगा ठीक है अब हमें मतलब अब मैं वो capital X का बताता हूँ ठीक है मालनो मेरा करज़र अब G पे है और मैं capital X press करूँगा तो यह करज़र के पीछे वहले चीज़ डिलीट करेगा ठीक है मैंने shift hold किया और X प्रेस किया मतलब X तो अब यह आई डिलीट करेगा तो आप देख रहे हो यह पीछे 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 वहले चीज़र डिलीट करता रहेगा जो मतलब हमें G और X और caps में X का समझ आ अब ऐसे हमें word डिलीट करना हो तो तो मानलो मैं यहां पे हूँ C पे ठीक है अब मुझे connecting एक word डिलीट करना है तो मैं क्या प्रेस करूँ कि एक मेरा word डिलीट हो जाए तो इधर हो मैं तो मैं small d और w जब मैं प्रेस करूँगा तो डिलीट वर्ड एक word डिलीट हो जाएगा अब मैंने dw प्रेस किया तो आप देख रहो करेक्टिंग डिलीट हो चुका है अब मैं फिर से dw प्रेस करूँगा तो देखो आप two डिलीट हो चुका है तो यह एक एक word को डिलीट करना है तो आप तो आपको d और डभ्यू प्रेस करना पड़ेगा अब इसके बाद आती एक कि हमें लाइन डिलीट करने के लिए कुम हमें अब मालो मैं इस मुझे यह डिलीट करनी है तो मैं दवल डी प्रेस्ट कर हुना तो जिस लाइन पे मैं था जाए आगे जाए बीछे मतलब किसी भी alphabet पर या लाइन के हाफ में था कहीं पर था वो पूरी लाइन हिं गहीं ठाक है अब जैसे मैं वांद लो फ tu soren ओ सब्सक्राइब थिक है अब मुझे फस पूरी लाइन डिलीट करनी है इसका एंड कहएं यह यहां पे अकांट के तो मुझे यहां तक पूरी डिलीट करनी है अब मैं जाए W पर हूँ चाया मैं Streit को इंटरनेट तक ले जाओ यहां पे ले जाओ तो यह क्या करेगा आगे पीछे दोनों को मिला के पूरी लाइन जो एक साथ जुड़ी हुई है इस लाइन को डिलीट करेगा तो आप देख रहूं वह वह लाइन पूरी डिलीट होगी हमें पता चलके अब इसमें मैं एक जैसे यूजर्स के अंदर कितने फ़ाइव है ठीक है यूजर्स के अंदर फाइफ अल्फअबट से मिलके बनाएक वर्ड तो मुझे दो इसके अंदर से वालो घ्रिविट करने तो मैं तू प्रेस करूँगा पहले उसके बाद मैं एक्स प्रेस करूँगा तो यू और एस देखो अब दो करेक्टर डिलीट होगे ठीक है ऐसे ही आप three four five seven कितने भी आप कर सकते हो तो मतलब आप number उनके आगे लगा सकते हो capital X के आगे भी यही सीन हो का जैसे मैं S पे हूँ और मैं two or caps में X करता हूँ तो उससे पीछे के दो करेक्टर डिलीट हो जाएंगे अब ऐसे ही आप वर्ड पे भी कर सकते हो मैं two dw लगाऊंगा तो दो वर्ड डिलीट हो जाएंगे तो डिव में ने किया तो आप देखे रों दो वर्ड यहां पर डिलीट हो गई यूजर्स और कनेक्टिंग डिलीट हो गए थे ठीक है अब ऐसे ही आप डीडी में में भी कर सकते हो मुझे दो लाइण से डिलीट करनी है जैसे कि यह वबढ़ी पूरी लाइन है यह वली पूरी lieट है और यह एक शॉर्ड सेक्यूरेटी जाने सेव यह एक तीसरी लाइन है तो मैं घिली तीनो यह तो तो इन呢 लाई में यह लाइन यह सब वर्क करेंगे अब इसमें एक चीज़ ओर आती है वो आती है कैप कैपिटल डी तो कैपिटल डी क्या करता है जैसे मानलों मैं इधर हो ठीक है पोटेंशल पर अब मुझे यहां से लेकर डिलीट करनी है लाएं मैं चाहता हूं इससे पीछे यह जितना भी पार्ट यूज करोंगा ठीक है जैसे मानलो मैंने कैप में शिफ्ट प्रेस किया और डी प्रेस किया तो आप देख रहे हो वहां तक बच गया लेकिन जहां से मेरा कर जाता है वहां से पूरी लाइन डीलीट हो गई तो इसका भी अपना एक अलगी बेनेफिट है आप यूज करते ज कि में कंट 2 तक करनी है तो वह किसे करते हैं अब उसको करने के लिए मैं कमान Cliff पर जाकी मैं लिकेऊ अब कॉल कि अब कहाँ पर यहां उस चगा पर देखना है आपको ठीक है क्योंकि मैं करंद या पर टाइप करें वह आपको को देखनी है कि यहां पर कैसे होगा तो अब य 4th Line से या 5th Line सेaponors if कूर की लाइन तक करनada को नहीं है मालव मुझे 11 टक करना दिलेट करनी है और डिलिलेट करनी है। इसके लिए D जब मैं यह लिख दूँगा कि 5th to 11 डिलीट है धे जब एंटरमात चरी हो तो आप करो हैं फिर से 11 तक दिलीट हो गई और बाकि जो बची हुई थी जो मैंने छोड़ दी वो बच गई ठीक है